हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Tom Thumb English class 3 chapter 5। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। A woodcutter sat in his cottage one night, यानी एक लकड़हारा था जो वह अपने छप्पर में, यानी वह अपने छोटे से झोपड़ी में बैठा हुआ था। Warming himself by the fire, और वह उस छप्पर में बैठकर अपने आप को क्या कर रहा था, आग सेक रहा था, ठीक है। His wife sat by his side spinning, और उसकी जो वाइफ थी उस लकड़हारे की, उसके बगल में बैठी हुई थी और वह कपड़े बुन रही थी। How lonely it is wife said he, यानी लकड़हारा कहता है अपने वाइफ से कि कितना ज़्यादा हम लोग अकेले हैं। You and I sit here by our self without any children, हम लोग यहाँ पर बिना किसी बच्चे के बैठे हुए हैं। To play about the amuse us while other people seem so happy and merry with their children, यानी लकड़हारा कहता है अपने वाइफ से कि काश हमारे पास एक छोटा सा बच्चा होता जो हमारे अगल बगल खेलता तो काफ़ी खुशी का माहौल होता, और जो भी दूसरे लोग हैं उनके बच्चे हैं और वो लोग काफ़ी खुश हैं। What you say is very true said the wife. अब इसके बाद से उस लकड़हारे की पत्नी कहती है कि जो भी आप कह रहे हैं काफ़ी अच्छे कह रहे हैं, यानी काफ़ी सत्य कह रहे हैं। Sighing and turning round the spinning wheels, इसके बाद से जो लकड़हारे की वाइफ रहती है वो फिर से क्या करती है, अपने कपड़े बुनना शुरू करती है। How happy I should be if I had but one child, even if it is were as big as my thumb. इसके बाद से वह जो लकड़हारा रहता है वह कहता है काश हमारे पास एक ही बच्चा होता, लेकिन वो इतना छोटा होता कि वो हमारे एक अंगूठे के बराबर होता। I should be very happy and would love it dearly. अगर मेरे पास एक अंगूठे जितना भी, यानी जितनी हाइट है, ठीक है, अंगूठे की जितनी हाइट है उतने थंब के हाइट जितना भी हमारे, हमारा एक बेटा होता तो हम लोग काफ़ी खुश होते और एक दूसरे से प्यार करते। नाउ अब odd as you may think it, this good woman wish was fulfilled, यानी आप सोचते होंगे कि ये जो वुमेन, यानी जो ये जो कह रही है कि काश मेरे पास एक बच्चा होता और उसका जो साइज है वो थंब के बराबर होता, मीन्स अंगूठे के बराबर होता, तो क्या उसका विश पूरा होता है। Not long afterwards she had a little boy who was quite healthy and strong but was not much bigger than your thumb. अब इसके बाद से क्या होता है, जो उस औरत, मतलब उस लकड़हारे की पत्नी का जो इच्छा था वो पूरा हो जाता है। कुछ समय बाद क्या होता है, उस लकड़हारे की पत्नी का एक लड़का हो जाता है और वो लड़का जो है उसका जो साइज़ है, ठीक है, उसकी जो हाइट है वो बेसिकली थंब के जितना ही था। अब आगे स्टोरी में क्या होता है, so they said well we have can not say we have not got what we wish for. अब इसके बाद से आप देख सकते हैं ये लकड़हारे की पत्नी है और ये लकड़हारा है, ठीक है, और इसका जो बच्चा है छोटा सा उसके हाथ में आप देख सकते हो। तो इसके बाद से उसकी पत्नी कहती है कि अब हम लोग नहीं कह सकते अपने आप से कि हमारा जो, हमारी जो इच्छा थी वो पूरा नहीं हुई है। Little as he is we will love him dearly. इसके बाद से वो कहते हैं कि जितने हम लोग इच्छा किए थे कि इतना, अ, मतलब बड़ा मेरा बेटा हो जाए या लड़का हो जाए, शायद उतना ही बड़ा हुआ है और हम लोग इससे काफ़ी प्यार करेंगे। And they called him Tom Thumb. इसके बाद से उस लड़के का नाम रखते हैं लकड़हारा और लकड़हारा का पत्नी tom thumb, ठीक है। They gave him plenty of food. अब इसके बाद से जब उनका लड़का पैदा हो गया, ठीक है, तो वो लोग क्या किए, अब उनको ढेर सारे फूड देते थे, ठीक है, जो लकड़हारा थे और जो लकड़हारा की पत्नी थी, अब अपने बच्चों को ढेर सारा फूड देते थे, खाने के लिए भोजन देते थे। ये फिर भी for all they could do he never grew bigger. इसके बाद से ढेर सारे फूड देते थे जो लकड़हारा थे और लकड़हारा की पत्नी थी, ठीक है, लेकिन उसके बावजूद भी उसके लड़के का जो हाइट था वो नहीं बढ़ता था। But was just the same size as he had been when he was born. और उसका सेम ही साइज था, जितना बड़ा वो पैदा होते हुए उसका हाइट था उतना बड़ा ही कई सालों बाद भी था। Sharp and sparkling and he soon still his eyes were sharp and sparkling and he soon showed himself to be clear little fellow. इसके बाद से अभी भी उस बच्चे का जो आंखें थी काफ़ी शार्प थी, स्पार्कलिंग चमकदार था, ठीक है, और वह अपने आप को काफ़ी चतुर, अ, सिद्ध करना चाहता था या किसी को दिखाना चाहता था, या वह जो छोटा लड़का था वह अपने मम्मी पापा को अपने आप पे वो क्या करना चाहता था, प्रूव करना चाहता था कि वह क्या है, काफ़ी चतुर है। वन डे, एक दिन, as the wood cutter was getting ready to go into the forest to cut the wood. एक दिन क्या हुआ, जो लकड़हारा था वह जंगल जाने के लिए तैयार हो रहा था और जंगल जाके लकड़ी काटने के लिए वो तैयार हो रहा था, ठीक है। He said I wish I had someone to bring the cart after me. इसके बाद से जो लकड़हारा है वो रेडी हो रहा था जंगल जाने के लिए और लकड़ी काटने के लिए। तभी वो लकड़हारा कहता है कि काश मेरे साथ कोई और होता जो कि मेरी बैलगाड़ी है वो मेरे पीछे पीछे लेकर आता।
For I want to make haste. इसके बाद से वो कहता है अगर मेरे साथ कोई और दूसरा होता और वो मेरे पीछे पीछे बैलगाड़ी लेकर आता तो शायद जो भी मैं जंगल का काम है मतलब लकड़ी काटना, वो काफ़ी जल्दी मेरी हो जाती। इसके बाद से वो फादर क्राइड टॉम, इसके बाद से टॉम यानी उस लकड़हारे का बेटा कहता है O father I make sure that the cart is in the woods by the time you want it. इसके बाद से वो छोटा लड़का कहता है कि डैड आप फिक्र मत करिए, जो आप कार्ट कह रहे हैं मतलब बैलगाड़ी कह रहे हैं, मैं उस बैलगाड़ी को समय पर आपके पास पहुंचा दूंगा। The wood cutter laughed, और इसके बाद से जो लकड़हारा रहता है वो अपने बेटे की, छोटे से बेटे की आवाज़ सुनकर हंसता है। एंड सेड, और वो कहता है हाउ कैन दैट बी, ये कैसे हो सकता है। You can not reach up the horse bridle, तुम अभी हॉर्स के जो ब्रीडल रहता है यानी जो पट्टे लगे होते हैं उसके पास भी नहीं पहुंच सकते हो, और तुम कह रहे हो कि मैं बैलगाड़ी लाऊंगा। हाउ कैन बी दैट, ये कैसे हो सकता है, कैसे पॉसिबल है। Never mind that father said Tom, इसके बाद से वो छोटा लड़का जवाब देता है कि कोई बात नहीं पिताजी, if my mother will only harness the horse I will get into his ear and tell him which way to go. इसके बाद से वो कहता है कि अगर मेरी मम्मी जो है वो क्या करे, वह उस घोड़े के, ठीक है, पास बिठा दे या घोड़े के ऊपर बिठा दे, तो मैं घोड़े से चिल्ला कर कह सकता हूँ या उसके कान में कह सकता हूँ कि किस रास्ते उस घोड़े को जाना है। इसके बाद से कहते हैं सब well said the father let us try this for once. इसके बाद से क्या होता है, वो कहते हैं चलो ठीक है, मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है, चलो हम लोग ट्राई करते हैं, शायद तुम ये काम कर पाओ। इसके बाद से क्या होता है, सो इसलिए the mother harnessed the horse to the cart and put Tom into the horse's ear, ठीक है। इसके बाद से क्या होता है, जो लकड़हारे की पत्नी रहती है या उस लड़के की माँ रहती है, उस टॉम को क्या करती है, उस घोड़े के ऊपर उसके कान के पास बिठा देती है। एज ही सट देयर, जैसे ही वो जो टॉम था उस घोड़े के ऊपर उसके सर पर बैठ जाता है। Tom told the horse how to crying out go on, और इसके बाद से जो टॉम था उस घोड़े को इंस्ट्रक्शन देता था या कहता था कि किस रास्ते तुमको चलना है, चिल्ला कर। गो ऑन एंड स्टॉप, यानी वो चिल्ला के कहता था गो ऑन यानी चलते रहो, एंड स्टॉप जहाँ पर रुकना होता था वो स्टॉप कहता था। एज ही वांटेड, जैसा वो चाहता था।
इसके बाद से क्या हुआ, दस एंड दस, और इसी तरह the horse went on just as well as if the wood cutter had driven it himself into the woods. इसके बाद से क्या हुआ, जो ये टॉम था वह जिस तरह से लकड़हारा इस बैलगाड़ी को उस जंगल में ले जाता था, उसी तरह से बिल्कुल वो जो टॉम है इस बैलगाड़ी को उस लकड़हारे के पास उस जंगल में पहुंचा देता है। It happened that as the horse was going a little too fast and Tom was calling out gently. अगर कभी कभार जो घोड़ा था वो काफ़ी फास्ट दौड़ता था या चलता था, तो जो टॉम था वो कहता था जेंटली, यानी जेंटली जेंटली यानी आराम से चलो। टू स्ट्रेंजर केम अप, इसके बाद से जो दो आदमी होते हैं उस घोड़े के पास से पास में आते हैं, उस बैलगाड़ी के पास में आते हैं। वो कहते हैं what an odd things that is, said one. इसके बाद से उस दोनों आदमी में से एक आदमी कहता है कि ये कितना अजीब बात है, there is a cart going along and I hear someone talking to the horse. यानी यहाँ पर एक जो बैलगाड़ी है वो हमारे पास से गुजर रही है, लेकिन मैं इस बैलगाड़ी को और घोड़े को देख सकता हूँ, but yet I can not see anyone, लेकिन मैं किसी दूसरे को नहीं देख पा रहा हूँ, मैं सिर्फ किसी इंसान को उस घोड़े से बात करते हुए सुन पा रहा हूँ, लेकिन मैं किसी को देख नहीं पा रहा हूँ। Tom Thumb went on into the forest till at last he came to the place where the woodcutter was. इसके बाद से क्या होता है, जो tom thumb रहता है वो पूरे समय पर वह जहाँ उसके पिताजी रहते हैं या लकड़हारा रहता है वहाँ पर अपना बैलगाड़ी लेकर वो पहुँच जाता है उस जंगल में। ऑन सीइंग हिज फादर, जैसे ही वह टॉम अपने पिताजी को देखता है बैलगाड़ी से, यानी बैलगाड़ी के पास से, ही क्राइड आउट, वो चिल्लाता है, सी फादर, देखिए पिताजी, here I am with the cart, देखिए पिताजी मैं यहाँ बैलगाड़ी के साथ आपके पास पहुँच गया हूँ। ऑल राइट एंड सेफ, पूरी अच्छी तरह से और सेफ्टी के साथ। नाउ टेक मी डाउन, अब मुझे नीचे उतारो। अब जो टॉम होता है, ठीक है, वो कहता है अपने पिताजी से कि पिताजी मैं टाइम पर आपके पास पहुंच गया हूं, अब मुझे क्या करो, आप उस घोड़े से नीचे उतारो। So his father took hold of the horse with one hand and with the other took his son out of the horse ear. इसके बाद से क्या करता है, वो जो लकड़हारा रहता है उस tom thumb यानी अपने बेटे को नीचे उतारता है उस घोड़े से, और उसको नीचे उतर क्या करता है, put him down upon the straw, और वो एक छोटे से पौधे के पास रख देता है। वेयर ही सट हैप्पीली, और जहाँ पर वो जो लकड़हारा का बेटा था वहाँ पर क्या कर रहा था, खुशी खुशी बैठा हुआ था। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा please like and subscribe my channel. Thank you so much.